लगाने वाले वीरों को प्रदान किया जाता है। भव्य गणतंत्र।
तो आपने देखा कि किस तरह से शानदार तरीके से कर्तव्य पथ पर परेड संपन्न हुई है और पूरा देश गौरवान्वित हुआ है इस परेड को देख करके। गौरव महसूस करता है हर भारतवासी इस परेड को देख करके। और सिर्फ दिल्ली में नहीं बल्कि राज्यों में भी तमाम उनकी राजधानियों में इस तरह का परेड और इस तरह के समारोह आयोजित किए गए हैं। सीधे चलेंगे रायपुर, जहां हमारे संवाददाता सोमेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं और इसके साथ ही साथ हमारे साथ प्रभु दयाल जी जो कि फॉर्मर सीनियर डिप्लोमेट हैं, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। Doctor Anshu Joshi, professor school of international studies JNU, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप दोनों का बहुत स्वागत है। विकास सिंह को मैं देख पा रहा हूँ लखनऊ से, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विशाल बरिस्टो हमारे साथ दिल्ली से जुड़े हुए हैं और सोमेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं रायपुर से। सोमेश, सबसे पहले आपके पास आएंगे। क्या तस्वीरें आप दरअसल शब्द चित्रों के माध्यम से बताएंगे, क्योंकि ये जो आज की जो भावनाएं हैं वो शायद शब्दों के माध्यम से बयां कर पाना भी बहुत सारे राष्ट्रवादी लोगों के लिए बहुत संभव नहीं है। क्या कुछ बताएंगे किस तरह से रायपुर में हुआ है ये भव्य आयोजन?
आज पूरा भारत 75वां गणतंत्र दिवस बड़े धूमधाम से मना रहा है। वहीं छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्र है, बस्तर, दंतेवाड़ा, बीजापुर, कांकेर, इन इलाकों में भी तिरंगा बड़ी आन शान से लहराया गया। जो जगदलपुर क्षेत्र है, लाल परेड ग्राउंड, यहाँ पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने ध्वजारोहण किया। रायपुर पुलिस लाइन में जो छत्तीसगढ़ के राज्यपाल है, इन्होंने यहाँ पर ध्वजारोहण किया। छत्तीसगढ़ में लगातार जो छत्तीसगढ़ की संस्कृति को लेकर यहाँ पर जो चलचित्र थी उनकी तस्वीरों को दिखाया गया, खेलकूद कार्यक्रम तमाम यहाँ पर हुई, जो जवानों के द्वारा यहाँ पर प्रस्तुति दी गई, राष्ट्रगान को लेकर तमाम महत्वपूर्ण जानकारी भी दी गई। पूरा देश हर्षोल्लास के साथ आज यह 26 जनवरी का उत्सव बड़ी धूमधाम से मना रहा है।
जी
और हमारे साथ इस वक्त लक्ष्मण केवट है, इनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। 6 बार राष्ट्रीय पदक इन्हें मिला है और 43 इनकाउंटर नक्सलियों से इन्होंने लोहा लिया है।
जी
बस्तर से आते हैं क्योंकि घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, उन इलाकों में अपने आप में नौकरी करना सबसे बड़ी चुनौती है।
जी
तो मैं उनसे आपकी बात भी कराऊंगा।
जी।
लक्ष्मण केवट जी, ये बताइए क्या कहेंगे आप,
सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। और ये छठवीं बार राष्ट्रपति वीरता पुरस्कार मुझे मिला है और ये पुरस्कार 3 अगस्त 2019 को राजनांदगांव जिले के बागनदी थाना क्षेत्र के शेरपार जंगल के काला पहाड़ी में मुठभेड़ हुआ था, जिसमें हमारी टीम ने 7 नक्सलियों को मौत के घाट उतारा था और AK-47 और SLR इंसा जैसे कई ऑटोमेटिक हथियार बरामद करने में सफलता प्राप्त की।
कितना चुनौती रहता है उस इलाके में?
सर, चुनौतियाँ नक्सल क्षेत्र में अलग अलग प्रकार की है। सबसे पहले तो आपकी पारिवारिक सपोर्ट होना चाहिए, फैमिली सपोर्ट होना चाहिए। उसके बाद फील्ड में जो कि आदिवासी क्षेत्र में जो जंगल पहाड़ है, नक्सल क्षेत्र है, वहाँ की भौगोलिक स्थिति जानने समझने में, और तीसरा टीम बनाने में और ऑपरेशन करने में अलग अलग प्रकार की अलग अलग समय में चुनौती आती रहती है।
तो आप साफ तौर पर इनसे सुन रहे थे कि कितना चुनौती रहता है, इसके बावजूद भी जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र इन इलाकों में आन बान शान की तरह आज हमारा तिरंगा लहराया गया है।
जी
जी।
बिल्कुल, और ये वो चौकस प्रहरी हैं जिनकी वजह से मैं आप खुले में सांस लेकर बहुत सुरक्षित महसूस करते हैं। हमारे साथ विशाल बेरिस्टो भी मौजूद हैं कर्तव्य पथ से। विशाल, लोकतंत्र का अद्भुत गान जश्न हिंदुस्तान, आप कर्तव्य पथ पर मौजूद थे, आपने अपनी आंखों से वो भव्य दृश्य देखे जिसमें विकसित और समृद्ध भारत की झांकी के तौर पर पूरे देश ने भारत का दमखम देखा और खास तौर पर महिला सशक्तिकरण की सजीव तस्वीर कर्तव्य पथ पर।
अचल, बिल्कुल ठीक कहा आपने। और मैं तो ये कहूँगा कि पूरी दुनिया ने भारत का दमखम देखा और आज मौसम भी मेहरबान था। ऐसा लग रहा था कि मौसम ने भी साथ दिया है। पिछले गणतंत्र दिवस पर काफ़ी फॉग था, लेकिन इस बार लोगों को फ्लाई पास भी देखने को मिला, रफाल की उड़ान भी देखने को मिली, सुखोई की ऊंचाई भी देखने को मिली और महिला सशक्तिकरण और उनके जाबाजों को भी देखा। CISF हो, चाहे CRPF हो, चाहे BSF हो, जब मोटरसाइकिल पे सवार होकर वो निकली तो लोगों ने दांतों तले उंगली दबा ली। और इसके अलावा जो हमारे लोक कलाकार थे उन्होंने भी खास तौर से फ्रांस से आए मेहमानों का मन मोह लिया। तो लोग इस बात को देखकर चकित थे कि भारत इतना बड़ा देश है, सातवां दुनिया का सबसे बड़ा देश है और वो कितना डाइवर्स है, उसके बाद भी कितना यूनिफाइड है। तो आज पूरी दुनिया ने हमारी यूनिटी इन डाइवर्सिटी को देखा, हमारे महिला सशक्तिकरण को देखा और हमारे आत्मनिर्भरता को देखा। आज जो आपने वेपन्स देखे, चाहे वो टैंक्स हो, चाहे वो ड्रोन कंट्रोल सिस्टम हो, ये तमाम वो चीज़ें हैं जिनको भारत में अब बनाया जा रहा है और भारत इसको अब निर्यात करने के भी पोजीशन में आ गया है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये आज ना सिर्फ मिलिट्री प्रोवेस को दिखाने का मौका था, बल्कि पूरी दुनिया को ये दिखाना था कि भारत कितना रंग बिरंगा देश है, कितना बड़ा और कितना प्राचीन इसका इतिहास है और कितने संस्कारित यहाँ के लोग हैं और किस तरह से वो अपने मेहमानों का स्वागत करते हैं। और हाथ जोड़कर आज मैं देख रहा था कि राष्ट्रपति मैक्रों बार बार अभिवादन कर रहे थे और वो भी ऐसा लग रहा था कि भारतीय संस्कृति में रच बस गए हैं। और दो बार उन्होंने गले लगकर प्रधानमंत्री के साथ आने के वक्त और जाने के वक्त पूरी दुनिया को यह बता दिया कि India and France stand together.
जी जी, निश्चित तौर पर विशाल, आप हमारे साथ बने रहिए। हमारे साथ विकास सिंह मौजूद हैं लखनऊ से। विकास, लखनऊ और ख़ास तौर पर उत्तर प्रदेश को इस गणतंत्र दिवस में बताने के लिए झांकियों के तौर पर बहुत कुछ होगा। ayodhya धाम में अभी श्री राम विराजे हैं और उसके अलावा विकास की नई ऊंचाइयों को छू रहा है उत्तर प्रदेश, चाहे वो रक्षा क्षेत्र की इकाइयों की स्थापना हो या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो। क्या कुछ रहा है आज लखनऊ में खास गणतंत्र दिवस की झांकी में और परेड में?
वैसे निखिल, पूरे प्रदेश में ही खास रहा है, चूंकि 75वां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं, लेकिन मुख्य कार्यक्रम लखनऊ में विधान भवन के सामने हुआ, जहां पर राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने परेड की सलामी ली और इस परेड में खास तौर से सेना पुलिस का शौर्य बल तो दिखाई दिखा। तमाम सारी जो एक विभागों के द्वारा जो झांकियां निकाली गई थी उनमें प्रदेश किस तरीके से प्रगति कर रहा है उसको दर्शाया गया।
जी
साथ ही साथ तमाम सारे स्कूली छात्रों ने और कलाकारों ने अपनी कला संस्कृति का भी प्रदर्शन किया और किस तरीके से उत्तर प्रदेश बदल रहा है उसको यहाँ पर विधानसभा मार्ग पर दिखाया गया और यहाँ के माध्यम से पूरे प्रदेश में ये मैसेज जा रहा है कि किस तरीके से यहाँ पर पिछले दिनों काम हो रहा है।
देशवासियों, हाल ही में श्री राम जन्मभूमि ayodhya में संपन्न हुए श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को झांकी के अग्रभाग में दिखाया गया है।
हमने देखा कि कर्तव्य पथ पर जो उत्तर प्रदेश की झांकी थी उसमें प्रभु श्री राम का नवनिर्मित भव्य मंदिर दिखाया गया।
जी
वैसे वहाँ यहाँ पर भी इस बात को लेकर काफी ज्यादा उत्साह रहा है निखिल, बहुत ही बड़ी बात है।
हम्म हम्म
और आज का जो खास दिन है, तमाम सारे लोग, हम सब लोग जब 75वां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं, ऐसे में
जी
हम्म
सभी लोग यहाँ पर जब आ रहे हैं तो अपने संविधान के प्रति भी उनको जानने का मौका मिल रहा है। चूंकि हमारा संविधान आज से लागू हुआ है निखिल, तो हर कोई ये जान रहा है कि किस तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं, किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और इसमें हमारे क्या क्या मूल कर्तव्य हैं, उनको भी आज जानने समझने का एक बड़ा अवसर होता है।
जी जी
जी
जी, इसीलिए तो कहते हैं कि तिरंगे का अभिमान, जय संविधान और जय विधान। हमारे साथ बेहद खास मेहमान भी इस खास पेशकश में शामिल हैं।
जी
हमारे साथ डॉक्टर अंशु हैं, प्रोफेसर हैं जेएनयू से। डॉक्टर अंशु, आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं 75वें गणतंत्र दिवस की। और शुरुआत इसी से कि कोमल है कमज़ोर नहीं तू, शक्ति का नाम ही नारी है, जग को जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है। और आज इसका जो प्रस्तुतिकरण है कर्तव्य पथ पर, चाहे हम बात करें तमाम सेनाओं की, बीएसएफ का कंटिंजेंट हो, हम इंडियन एयरफोर्स की बात करें, हमने झांकियों के जरिए भी देखा कि महिलाओं का एक सशक्त अंदाजे बयां इस कर्तव्य पथ पर दिखाया गया और इसीलिए इस बार का गणतंत्र दिवस अपने आप में अलौकिक, विशिष्ट और विहंगम।
निश्चित तौर पर सर्वप्रथम मैं आपके चैनल के माध्यम से आप सभी को और समस्त देशवासियों को 75वें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करती हूं। निश्चित तौर पर फ्रांस के राष्ट्रपति ने आज जो अलौकिक अप्रतिम दृश्य इस हमारे गणतंत्र दिवस के उत्सव के देखे, एक बात श्रेष्ठ भारत को हम याद कर लें, आत्मनिर्भर भारत को हम देख लें, और सबसे महत्वपूर्ण बिंदु स्त्री शक्ति से आगे बढ़ते Bharat को यदि हम देखें तो आज हमने अपने उत्सव में स्त्री शक्ति को देखा।
Regular recruits, though they underwent rigorous training and practice in their individual areas, they have successfully managed to cohesively work together under the leadership of Captain Sandhya to be ready for this parade.
मेरे सामने कितना रोमांचकारी दृश्य है।
148 women soldiers from the Corps of Military Police, of Army, Navy and Air Force.
और यदि हम अपनी पुरा प्राचीन संस्कृति को भी देखें तो हमारी तो सीता की, सावित्री की, दुर्गा की, कन्नगी की ये एक महान संस्कृति रही है जिसमें स्त्री शक्ति पर आधारित हम यदि पुराने अपने एकेडमिक्स के क्षेत्र को देखें तो हमारे पास गार्गी और Maitreyi जैसे नाम रहे हैं।
Right at the front, on
हम यदि वीरता के क्षेत्र में जाकर के देखें तो हमारे पास रानी लक्ष्मीबाई जैसे नाम है, हमारे पास रानी गाइंदिल्यू जैसे नाम है, जिन्होंने भारत को अपना बड़ा योगदान दिया है।
सलामी मंच के सामने से गुजरते हुए और यह है लक्षिता फॉर्मेशन, क्वालिटी का प्रदर्शन करते हुए इसके ठीक पीछे सर्वत्र सुरक्षा सीआरपीएफ, बीएसएफ और एसएसबी की महिला कार्य
और इसी योगदान को हम आज अपने सामने गणतंत्र दिवस की इस झांकियों में, उत्सव में हम देख पाए।
Showing how they provide security at the borders requires innumerable hours of practice and
और स्त्री शक्ति को आप Bharat के किसी भी क्षेत्र में आज देख लें तो हम women lead development के जरिए
हम्म
exacting standards.
अपना विकास कर रहे हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री का ये एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है
And as thrilling as it is to see this sport,
hmm
और इसके जरिए Bharat को वैश्विक स्तर पर भी इस वैश्विक उद्देश्य की पूर्ति कर पाने में हम सक्षम हो पाए।
we must also warn our viewers not to try this or attempt any of these maneuvers indoors. Please remember that they
जी, निश्चित तौर पर हम वैश्विक आपूर्ति करने में सक्षम हो पाए हैं और महिलाएं आज जो आपने कहा कि विमेन लेड डेवलपमेंट के साथ में भारत विकास की नई तारीख लिख रहा है, वो निश्चित तौर पर सही है और आज गणतंत्र दिवस पर ये देखने को मिला। प्रभु दयाल जी हमारे साथ मौजूद हैं, पूर्व वरिष्ठ राजनयिक हैं। प्रभु दयाल जी, अगर सीधे तौर पर आपसे ये समझना चाहें, फ्रांस के राष्ट्रपति की उपस्थिति कितनी महत्वपूर्ण, किस मायने में इसको आप विशिष्ट मानते हैं, कैसे इसको परिभाषित करेंगे सामान्य शब्दों में हमारे दर्शकों के लिए?
जी, मुझे बुलाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके प्रश्न का उत्तर देने के पहले मैं भारत के 75वें गणतंत्र दिवस पर अपने सभी साथी देशवासियों को हार्दिक बधाई देना चाहूंगा और दूरदर्शन का धन्यवाद देना चाहूंगा कि आपने ये सेलिब्रेशंस की इतनी अच्छी टेलीविजन कवरेज
जी जी
का असाधारण
घर घर पहुंचाई है।
जी जी, बहुत धन्यवाद, आपको भी बहुत बधाई।
उदाहरण पेश करते हुए अनंतता,
जी
जैसा आपने दिखाया, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों हमारे गणतंत्र दिवस पर बतौर चीफ गेस्ट आए हैं।
तेजस्विता, शूलो आसमान जैसे फॉर्मेशंस रोमांचित है, करतल ध्वनि से अभिनंदन करता हुआ जांबाजों के नायाब, जानदार, यादगार प्रदर्शन।
राष्ट्रपति मैक्रों का ये दौरा बहुत अहम है।
Precision to the split of a second
ji
ये ना सिर्फ दोनों देशों के diplomatic relations के लिए एक मील का पत्थर है, बल्कि साथ ही साथ 2018 के बाद Macron और प्रधानमंत्री Modi के बीच पनपी दोस्ती
has all of us watching them mesmerized by the kind of antics they are performing today. Constable Neelam Grave with 2 others, Constable Poonam with 5 others, doing the Chandrayaan,
हम्म
जी
का ये उदाहरण भी है। देखिए, हमको याद होगा कि 2017 में Macron France के राष्ट्रपति चुने गए थे।
achieving greater heights, women of the SSB, CRPF and BSF.
जी
इसके अगले साल ही
Constable Sheikh Tajul Ilahi with 11.
The French Foreign Legion Music Band, led by
2018 में Macron Bharat आए।
hmm
Captain Luca, comprising 30 musicians, playing the Legion's anthem called La France.
इस दौरान प्रधानमंत्री Modi और मैक्रों ने मिलकर international solar Alliance की शुरुआत की थी।
जी।
ये वो पल था जहां से दोनों नेताओं की दोस्ती की नींव पड़ गई थी।
And close behind them, we have the 2nd Foreign
हम्म हम्म
फिर अगले साल 2019 में मैक्रों पहली bar Bharat के गणतंत्र दिवस के मौके पर Chief guest की तरह इनवाइटेड थे।
Infantry Regiment. The marching contingent comprising 90 Legionnaires led by Captain Noel. The Legionnaires wear the famous white
hmm
Macron France के पहले राष्ट्रपति हैं
cap, which can be worn only by Legionnaires who have successfully been
हम्म
जिन्हें दो बार गणतंत्र दिवस पर chief guest की हैसियत से बुलाया गया।
through 4 months of hard selection tests, and the best Legionnaires get promoted and wear the black
जी
एक और बात देखिए, पिछले साल जब Bharat और फ्रांस ने अपनी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की 25वीं वर्षगांठ मनाई थी, तब बैस्टील डे के परेड पर
cap you can see in the first row.
उमंग के रंगों को अब चमकते हुए देखिए।
उस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी जी चीफ गेस्ट थे।
इनकी का
जी।
ये दोनों देशों की दोस्ती की बड़ी मिसाल थी।
प्रकाश उठता हुआ ध्वज फॉर्मेशन में 4 F-17 helicopters उड़ान भरते हुए सलामी मंच की ओर।
इस परेड में दोनों नेताओं के करीबी संबंधों की झलक हमने सब देखी थी।
फॉर्मेशन का नेतृत्व विंग कमांडर आनंद विनायक
जी।
इस परेड में भारतीय सेना की एक टुकड़ी ने भी मार्च किया था, जैसे इस वर्ष हमारे गणतंत्र दिवस में फ्रांस की एक टुकड़ी ने मार्च किया।
अगाशे कर रहे हैं। उनके साथ विंग कमांडर आदित्य जायसवाल राष्ट्रीय ध्वज के साथ उड़ान भरते हुए, उनके पीछे सेना के ध्वज के साथ wing commander Shailendra Kumar Singh और flight lieutenant Aditya Kumar, wing commander Ashutosh Khanduri और विंग कमांडर मानव अधिकारी नौसेना के ध्वज के साथ अभिषेक शर्मा और
तो दोनों देशों और दोनों नेताओं के बीच बढ़ती दोस्ती की एक बड़ी वजह है डिफेंस सेक्टर में जो
बिल्कुल।
स्क्वाड्रन लीडर पूर्णिमा वायुसेना
कोऑपरेशन है।
जी।
के ध्वज के साथ दर्शकों के ऊपर पुष्प वर्षा करते हुए कर्तव्य पथ पर गणतंत्र दिवस की भव्य परेड का
रफाल विमानों को लेकर भारत और फ्रांस के बीच 2016 में एक अहम समझौता हुआ था
हम्म।
नेतृत्व संभाला है parade commander lieutenant general Bhavnish Kumar, general officer commanding
और दोनों देशों के बीच विश्वास और सहयोग को यह दर्शाता है। इससे दोनों
जी जी जी।
Delhi area.
देशों के संबंध लगातार मजबूत हुए हैं।
इसी को पैराशूट रेजिमेंट में नियुक्त किया गया था।
देखिए, हमने देखा है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में हर जरूरी मामले पर मैक्रों सरकार ने Bharat के प्रति अपना समर्थन जताया है।
Defence services staff college Paikhana और नेशनल डिफेंस कॉलेज के पूर्व छात्र जनरल ऑफिसर ने नवंबर 2023 को general officer commanding Delhi area के रैंक संभाला।
आतंकवाद से निपटने, समुद्री सुरक्षा, क्लाइमेट चेंज, इन सब मामलों पर फ्रांस ने भारत का हर बार समर्थन किया है।
Major general Sumit Mehta. Major general Mehta को जून 1992 में कमीशन प्राप्त हुआ। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खड़गवासला और भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून के पूर्व छात्र
फ्रांस ने हर बार भारत के हितों की वकालत की है।
जी
जी जी
डिफेंस से लेकर ट्रेड, निवेश, साइंस, टेक्नोलॉजी,
मेहता। इन्हें सेना कमांडरों और सेनाध्यक्ष
जी।
एजुकेशन, कल्चर, इन सब क्षेत्रों में भारत और फ्रांस बहुत करीब आते जा रहे हैं।
प्रशस्ति पत्रों से सम्मानित किया जा चुका है। सन 2010 में भारत के राष्ट्रपति द्वारा स्वागत कीजिए परमवीर चक्र और अशोक चक्र से सम्मानित
तो फिर से मैं कहूंगा कि राष्ट्रपति मैक्रों का ये दौरा बहुत महत्वपूर्ण है।
जी जी जी।
बिल्कुल, और इसीलिए 2022-23 की बात की जाए तो 10 अरब डॉलर से ज़्यादा का व्यापार है भारत और फ्रांस के बीच, और दोस्ती की ऊष्मता हम कई ऐसे दृश्यों से भी राजनीतिक और कूटनीतिक तौर पर लगा सकते हैं।
योद्धा।
जी
चर्चा इस खास पेशकश में जारी रहेगी हमारे विशिष्ट मेहमानों के साथ और साथ ही साथ जो हमारे ग्राउंड जीरो पर तमाम संवाददाता मौजूद हैं। लेकिन वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, आप जुड़े रहिए DD news के साथ।
टेक स्टार्टअप सॉलिड था, प्लान था कड़क, करना था समथिंग ग्रेट, पर शुरू से प्रॉब्लम्स ने घेरा यूं कि बिजनेस हुआ अपना लमलेट। बिजनेस गुरु की जरूरत थी खास, सीधे गए SBI startup branch पे तो
खुल गया success.
Startup advisory and support SBI startup branch पे।
ये नया भारत है, कभी हंसता कभी हंसाता है, हिसाब का पक्का है, इस भारत की अलग ही पहचान है।
जियो पे पर प्राप्त हुई।
जुड़े नए भारत से, जियो भारत से।
हाय मॉम, फिर से शॉपिंग? बाबूजी, आपने इसे बिगाड़ के रखा।
लिमिट में करो तो कुछ बुरा नहीं होता है।
बिना लिमिट शॉपिंग करेगी आपके कार्ड पे, एड ऑन जो है।
मैंने तो कार्ड पे लिमिट सेट कर दिया। अच्छा, इसके फायदे ये हैं कि रिस्क कम हो जाता है और अगर फ्रॉड भी हुआ तो तुरंत बैंक को बोल दीजिए, नुकसान कम।
दादू, नेक्स्ट टाइम ये pink dress.
You're the limit.
Limit तो सेट है। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
कब तक आप ऐसे फ्यूचर का टेंशन लेकर चलते रहेंगे? LIC के न्यू पेंशन प्लस के साथ अपनी पेंशन का प्लान बनाइए, क्योंकि ये प्लान आपके फ्यूचर के लिए मार्केट लिंक्ड वेल्थ क्रिएट करता है। और तो और इस प्लान में गारंटीड एडिशंस के साथ पेंशन पाने के कई ऑप्शंस भी हैं, so that you grow young and tension free. LIC हर पल आपके साथ।
मौसम को अपने पैशन के बीच जो नहीं आने देते, मैं उनका फैन हूं। मेरी तरह SBI भी आपका फैन है, इसलिए SBI आपके लिए थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करता है। तो excellent customer service, assistance to MSMEs और टेक्नोलॉजी ड्रिवन बैंकिंग सॉल्यूशंस। घर छोड़ दूं, SBI बदल रहा है क्योंकि हम एक बदलते देश के फैन हैं। SBI, देश का फैन।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और गणतंत्र दिवस के इस समारोह पर विशेष पेशकश हम आपके सामने लेकर आए हैं और किस तरह से राज्यों में गणतंत्र दिवस की धूम रही वो भी आपके साथ साझा कर लेते हैं, अपने दर्शकों को बताते हैं। और गणतंत्र दिवस की परेड में अरुणाचल प्रदेश की झांकी से राज्यों की झांकियों की शुरुआत हुई है। इस झांकी में Bugun समुदाय दिखाया गया है।
Verdant valleys, pristine water bodies and rich heritage all make it untouched, unseen, unbelievably must-visit place on
इस झांकी को सबसे पहले रखे जाने से भारत ने चीन को साफ साफ संदेश दिया है कि Arunachal Pradesh Bharat का अभिन्न अंग है।
earth.
और अरुणाचल प्रदेश के बाद हरियाणा की झांकी रही, जिसकी थीम मेरा परिवार मेरी पहचान रही।
Verdant valleys, pristine water bodies and rich heritage all make it untouched, unseen, unbelievably must-visit place on earth.
बिल्कुल, ये तो अभी अरुणाचल प्रदेश की झांकी है। इसके पीछे आप देख रहे हैं Haryana की झांकी, जिसमें मेरा परिवार से जुड़ी थीम जो है कैसे वो पहचान आपकी रेखांकित करती है, इसी पर आधारित है हरियाणा की ये झांकी जिसकी तस्वीर आप देख रहे हैं।
जी, ये हरियाणा की झांकी है जिसकी तस्वीरें आप अपने टीवी Sets पर देख रहे हैं।
And connecting with every family in the state. Data collected and updated by the government helps empowering the residents easily, digitally, be it procuring ration, agricultural subsidies, scholarships or pensions.
पल पल चलती रेल मेट्रो सुगम सभी का आना जाना। परिवार पहचान पत्र से मन हर लेती हरियल फसलों का लहराना, इतना सब मेरे सूबे में, मन क्यों ना चाहे इतराना।
और अब रुख करते हैं मणिपुर का, जहां की झांकी थंबलगी लंगला कमल धागे की थीम के साथ कर्तव्य पथ से गुजरी।
स्ट्रीट्स विषय वस्तु पर आधारित मणिपुर का ईमा कैथल 500 साल पुराना बाजार, दुनिया का एकमात्र बाजार जो महिलाओं द्वारा संचालित।
और यहां पर भी महिला सशक्तिकरण की एक तस्वीर आप देख सकते हैं। पूरी झांकी में महिलाएं किस तरह से कार्य उन्मुख होकर कार्य करती हुई नजर आ रही हैं।
मणिपुर देश में महिला सशक्तिकरण का अनुकरणीय मॉडल पेश करता है।
और मध्य प्रदेश की झांकी आत्मनिर्भर महिला विकास का मंत्र थीम के साथ कर्तव्य पथ से गुजरी।
और लहरी बाई इसमें दिखाई गई हैं, जो मिलेट वुमेन ऑफ इंडिया मानी जाती हैं।
जी, और इसमें भी महिला सशक्तिकरण की जो थीम है वो सर चढ़कर बोलती नजर आई।
और मध्य प्रदेश के बाद आपको लिए चलते हैं उड़ीसा की ओर, जहां की झांकी की जो थीम थी वो विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण के साथ कर्तव्य पथ पर गुजरती हुई नजर आई, आप देख सकते हैं।
That's what's being shown.
बात छत्तीसगढ़ की झांकी की, जहां बस्तर Muria दरबार की आदिम जन संसद के थीम के साथ कर्तव्य पथ पर ये गुजरी।
Times that are still alive and prevalent in the Bastar division of the state, even after 76 years of independence.
यानी लोकतांत्रिक मूल्य उस वक्त भी थे और लोकतांत्रिक तरीके से ही हम प्रतिनिधित्व किया करते थे, ये झांकी दर्शा रही है।
और राजस्थान की झांकी की थीम विकसित भारत में पधारो मारे देश रही।
राजस्थान की झांकी विकसित भारत में पधारो म्हारे देश के संदेश को लेकर ये झांकी,
इस झांकी में राजस्थान की संस्कृति का प्रदर्शन किया गया।
उसके दर्शन
रुख महाराष्ट्र राज्य का, जहां की झांकी में छत्रपति शिवाजी महाराज के 300वें राज्याभिषेक वर्ष समारोह को दर्शाया गया।
शिवाजी महाराज के 350वें राज्याभिषेक वर्ष समारोह को दर्शाया गया है। छत्रपति शिवाजी महाराज का संघर्ष मुख्य रूप से अन्याय और शोषण के खिलाफ।
महाराष्ट्र राज्य की झांकी की थीम भारतीय लोकतंत्र के लिए प्रेरणा स्वतंत्रता सेनानी छत्रपति शिवाजी महाराज थे।
और बात आंध्र प्रदेश की करें तो आंध्र प्रदेश राज्य की झांकी आंध्र प्रदेश में स्कूली शिक्षा में बदलाव से छात्रों को विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाना की थीम के साथ कर्तव्य पथ से गुजरी।
On the
बात केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की झांकी की, जिसकी थीम विकसित भारत, लद्दाख में रोजगार के जरिए महिलाओं को सशक्त करना।
Ladakh. Viksit Bharat, empowering women through employment in Ladakh's journey.
इस झांकी में लद्दाख की संस्कृति के साथ साथ आइस हॉकी ने कैसे महिलाओं को वहां पर आत्मनिर्भर बनाया है, इसका भी मुजाहिरा कर्तव्य पथ पर पेश किया गया।
The Indian women ice hockey team, exclusively composed of Ladakhi players, symbolizes this journey of empowerment.
और तमिलनाडु की झांकी में राज्य की प्राचीन कुदवलई प्रणाली यानी मिट्टी के बर्तन में मतपत्र डालकर चुनाव करने की प्राचीन परंपरा को दर्शाया गया।
राज्य की झांकी। इस झांकी में तमिलनाडु के प्राचीन कुदवलई प्रणाली यानी मिट्टी के बर्तन में मतपत्र डालकर चुनाव किए जाने की प्राचीन परंपरा को दर्शाया गया है।
बात गुजरात की झांकी की, जिसमें धोरडो गुजरात का जो सरहदी पर्यटन है उसकी वैश्विक पहचान की थीम के साथ कर्तव्य पथ पर हमने गुजरते हुए देखा।
की वैश्विक पहचान धोरडो पर आधारित है। इस झांकी में गुजरात के कच्छ की संस्कृति को दिखाया गया है, जिसमें कच्ची घर भूंगा, सानी हस्तशिल्प और रोगन कला सम्मिलित है।
इस झांकी में कच्छ की संस्कृति को दिखाया गया और कैसे पर्यटन से जब हम जीडीपी को बढ़ाने की बात करते हैं वो यहाँ चरितार्थ होती हुई नजर आई।
झांकी में कच्छ गांव की दृश्यावली बताती है क्यों गुजरात आज विश्व पर्यटन की नई पहचान है।
और मेघालय की झांकी में राज्य के बढ़ते पर्यटन को दर्शाया गया था।
Transforming the landscape into a canvas awash in delicate shades of pink.
रुख अब झारखंड की तरफ, जहां की झांकी जो थी वो tussar silk पर आधारित थी कि किस तरह से टसर Silk के ज़रिए झारखंड में हम विकास की एक नई गाथा बनते हुए देखते हैं।
Transporting us through the rich heritage of Tussar silk, once known as Kosa or Vanya silk.
और उत्तर प्रदेश की झांकी में ayodhya की विरासत देखने को मिली।
भारत समृद्ध विरासत को दर्शाती उत्तर प्रदेश की मनोरम झांकी जो श्री ayodhya धाम पर आधारित है।
झांकी में रामलला को दर्शाने वाली मूर्तियां आकर्षण का केंद्र रहीं। उत्तर प्रदेश की झांकी में कर्तव्य पथ पर भगवान श्री राम के बाल स्वरूप का दर्शन हुआ।
देशवासियों, हाल ही में श्री राम जन्मभूमि ayodhya में संपन्न हुए श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह को झांकी के अग्रभाग में दिखाया गया है।
इस झांकी की थीम ayodhya विकसित भारत समृद्ध विरासत रही।
और निखिल, हम देख सकते हैं कि यह मंदिर भी है और पीछे मेट्रो भी है मेरठ की, तो मंदिर से मेट्रो तक।
जी, जैसा कि विकास बता रहे थे दरअसल कि विरासत की भी बात रही, संस्कृति की भी बात रही, आध्यात्म की भी बात रही और विकास की भी बात रही।
और तेलंगाना राज्य की झांकी की थीम जमीनी स्तर पर लोकतंत्र।
तेलंगाना राज्य की झांकी।
तेलंगाना के स्वतंत्रता सेनानियों की विरासत रही, लोकतंत्र की जननी के तौर पर भारत को पूरा विश्व जानता है।
तेलंगाना की इस भव्य झांकी में।
तो निखिल, अलग अलग विशिष्ट रंग यहाँ पर एक भारत श्रेष्ठ भारत की तस्वीर।
जी बिल्कुल, तो एक भारत श्रेष्ठ भारत की तस्वीर आपने देखी कर्तव्य पथ पर प्रदेश भर की तमाम जो देश की अलग अलग प्रदेशों की झांकियां थी उनके जरिए। और यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो एक बार फिर जानेंगे कि किस तरह से रहा गणतंत्र का रंग आज पूरे देश पर।
टेक स्टार्टअप सॉलिड था, प्लान था कड़क करना था समथिंग ग्रेट, पर शुरू से प्रॉब्लम्स ने घेरा यूं कि बिजनेस हुआ अपना लमलेट। बिजनेस गुरु की जरूरत थी खास, सीधे गए SBI startup branch पे तो
खुल गया success.
Startup advisory and support SBI startup branch पे।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
जहां जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
ये नया भारत है, कभी हंसता कभी हंसाता है, हिसाब का पक्का है।
जियो पे पर प्राप्त हुए।
इस भारत की अलग ही पहचान है। जुड़े नए भारत से, जियो भारत से।
टेक स्टार्टअप सॉलिड था, प्लान था कड़क करना था समथिंग ग्रेट, पर शुरू से प्रॉब्लम्स ने घेरा यूं कि बिजनेस हुआ अपना लमलेट। बिजनेस गुरु की जरूरत थी खास, सीधे गए SBI startup branch पे तो
खुल गया success।
Startup advisory and support SBI startup branch पे।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और हम दिखा रहे हैं आपको गणतंत्र के रंग पूरे देश में किस तरह से छाए हुए हैं, किस तरह से विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, ये जो गीत है आज हावी है सभी के मन में, आज सभी इसको गुनगुना रहे हैं। और यहाँ से आपको दिखाएंगे कि किस तरह से देश भर के अलग अलग प्रांतों में, अलग अलग प्रदेशों में गणतंत्र के रंग जो रहे वो दिखाई दिए। और आपको इस समय हम ले चलेंगे, हमारे साथ जो हमारे रिपोर्टर्स हैं वो मौजूद हैं, उनके पास यहाँ पर दीपिका दिखाई दे रही है हमारे साथ जुड़ी हुई, जो कि चेन्नई से जुड़ी हुई हैं। दीपिका, किस तरह से आप चेन्नई से हमें गणतंत्र के विभिन्न रंगों के बारे में बताएंगी, क्या कुछ रहा आज वहाँ की परेड में, किस तरह से रहा?
जी निखिल और
जी
जी बिल्कुल निखिल और आंचल, 75वें गणतंत्र दिवस की सेलिब्रेशन चेन्नई में भी बहुत धूमधाम से मनाई गई। सुबह 9 बजे ही चेन्नई के गवर्नर और चेन्नई की चीफ मिनिस्टर ने आकर फ्लैग अनफर्लिंग करी। और जिस तरीके से दिल्ली में भी अलग अलग प्रदर्शनियां होती हैं, यहाँ पर चेन्नई में भी अलग अलग टैबल्यू थे। Indian air force, Indian navy और कोस्ट गार्ड के टैबल्यू थे भी प्रेजेंटेशन थी यहाँ पर। और साथ ही साथ इंडियन एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर की खास पुष्प वर्षा भी दिखाई गई थी यहाँ पर सुबह जो सेलिब्रेशन हुई गणतंत्र दिवस को लेकर, उसमें साथ ही साथ काफी सारे पुरस्कार भी दिए गए जिनमें यूथ भी शामिल थे। चीफ मिनिस्टर और गवर्नर द्वारा यहाँ पर दिए गए। रिपब्लिक डे को मद्देनजर रखते हुए कल्चरल परफॉर्मेंस भी हुई। और हमने एक बहुत ही जो इन्वॉल्वमेंट था वो यूथ का स्पेशल इन्वॉल्वमेंट देखा जो यहाँ पर देखने को मिला, क्योंकि चेन्नई पहला खेलो इंडिया यूथ गेम्स भी होस्ट कर रहा है, तो उसी को मद्देनजर रखते हुए एक यूथ की अलग झांकी भी निकाली गई थी चेन्नई के गणतंत्र दिवस समारोह में।
जी
यहाँ पर मरीना बीच पॉइंट में ये सारी सेलिब्रेशन हुई थी निखिल, और बहुत ही बड़े लेवल पर बनाई गई, अलग अलग कल्चरल परफॉर्मेंस भी इसका हिस्सा थी।
जी बिल्कुल दीपिका, हम समझ सकते हैं कि आप जो ये गणतंत्र दिवस का माहौल है वो पूरे देश में रोमांचित और हर्ष उल्लासित करता है हर भारतीय को। डॉक्टर अंशु हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर अंशु, जब हम बात करते हैं हमारे संविधान की, हमारी परंपराओं की, साझा इतिहास की, राष्ट्रहित की, लोकहित की, उसका एक भव्य आयोजन हमने कर्तव्य पथ पर देखा। तो इन्हीं मौलिक विचारों को अगर हम कई सालों से उसकी तुलना करें, वो आज की युवा पीढ़ी के लिए कितने प्रासंगिक आपको नजर आए, खास तौर पर जिस तरह से हमने देखा जब हम सामाजिक समरसता की बात करते हैं।
निश्चित तौर पर यदि हम अपनी प्राचीन भारतीय संस्कृति, दर्शन और उस समय की व्यवस्था की ओर नजर डालें, उस समय की शिक्षा व्यवस्था की ओर नजर डालें, तो एक ऑल इंक्लूसिव व्यवस्था हमारी रही है, एक समरस व्यवस्था हमारी रही है।
उमंग के रंगों को अब चमकते हुए देखिए, इनकी लाइट्स, इनका प्रकाश दिखता हुआ ध्वज फॉर्मेशन में नीली कार,
दोनों फोन एक ही में रहते हैं,
हमारी जो भारतीय ज्ञान परंपरा है वो वसुधैव कुटुंबकम की
हेलीकॉप्टर्स उड़ान भरते हुए सलामी मंच की ओर।
करेंगे कि नहीं?
भावना पर आधारित रही है।
नेतृत्व विंग कमांडर आनंद विनायक अगाशे कर रहे हैं।
और निश्चित तौर पर बीच में जब कुछ ऐसे आक्रमणकर्ता हमारे देश में आए जिन्होंने हमारी संस्कृति पर कहीं ना कहीं प्रहार किया, हमारी अस्मिता पर प्रहार किया, चाहे हमारे वैज्ञानिक हो, चाहे हमारे अकादमिक क्षेत्र से जुड़े हुए विद्वान हो, चाहे हमारे वीर हो, उन सभी से उनकी अस्मिता कहीं ना कहीं छीनने का काम किया।
उनके साथ विंग कमांडर आशीष जायसवाल राष्ट्रीय ध्वज के साथ उड़ान भरते हुए, उनके पीछे सेना के ध्वज के साथ wing commander Shailendra Kumar Singh और flight lieutenant Aditya Kumar, wing commander Ashutosh Khanduri और विंग कमांडर मानव अधिकारी नौसेना के ध्वज के साथ दीप शर्मा और स्क्वाड्रन लीडर पूर्णिमा वायुसेना के ध्वज के साथ।
और इसी का परिणाम रहा कि एक बड़ा स्वतंत्रता आंदोलन भारत ने देखा।
पर पुष्प वर्षा करती हुई पथ पर
और इसके पश्चात जब हमें स्वतंत्रता प्राप्त हुई तो हमने अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्था को अपने संविधान पर आधारित रखा और आज उसी का उत्सव हम मनाते हैं, अपने गणतंत्र दिवस को हम मनाते हैं।
संभाला है parade commander lieutenant general general officer commanding Delhi area.
तो हमारे संविधान की ओर भी यदि नजर डालें तो उसमें हम अपने भारतीय ज्ञान परंपरा को, भारतीय दर्शन को स्पष्ट देख सकते हैं, जिसमें किसी भी जेंडर या किसी भी जाति या किसी भी धर्म या किसी भी रेस या किसी भी प्रांत को तरजीह न देते हुए भारत के सभी नागरिकों को समान दर्जा दिया गया है, सभी अधिकार सभी को समानता से प्रदान किए गए हैं। तो ये भारत का दर्शन है, ये आज का दर्शन नहीं है, हजारों वर्ष पुरानी हमारी संस्कृति है, ये उस संस्कृति का दर्शन है। तो आज उसी का उत्सव हम मनाते हैं।
जी
बड़ा रोमांचकारी लगता है हर वर्ष इस उत्सव का हिस्सा बनना, इस उत्सव को मनाना, इस उत्सव से प्रेरणा लेना। तो हमारी जो आगामी युवा पीढ़ी है, जो इस देश का भविष्य है, अत्यंत प्रासंगिक और महत्वपूर्ण विचार, महत्वपूर्ण दर्शन और आगे के लिए जो एक रास्ता है, वो हमारी युवा पीढ़ी को मुझे भारतीय सभ्यता से, भारतीय संस्कृति से, हमारी जो विचारधारा रही है, हमारा जो दर्शन रहा है, उससे मिलता है कि हम अपने पर्यावरण का संरक्षण करते हुए आगे बढ़े। हम अपने कण कण में, हम अपने पेड़ पौधों तक की पूजा करते हैं, उसमें हम ईश्वर को देखते हैं।
जी
इस संकल्पना को आज जाकर पूरा विश्व समझ पा रहा है, जिसे हम हजारों वर्षों से जी रहे हैं। इसी को हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कह रहे हैं। हम जिस नारी शक्ति, विमेन लेड डेवलपमेंट की बात हम आज वैश्विक स्तर पर कर रहे हैं, उसे हम हजारों हजार वर्ष पूर्व अपनी सभ्यता में साफ साफ देख सकते हैं।
थोड़ा सा ले लो, चेंज हटाना है, उठा के इधर रख लो।
और युवा पीढ़ी को यहीं से कहीं ना कहीं एक नेतृत्व लेते हुए आगे बढ़ने की आवश्यकता है। तो चाहे हम शांतिपूर्ण सहयोग की बात करें, चाहे हम साथ में मिलकर आगे बढ़ने की बात करें, चाहे हम पर्यावरण संरक्षण को देखें, चाहे हम विमेन लेड डेवलपमेंट को देखें, ये सब भारतीय दर्शन में, भारतीय परंपरा में पहले से निहित है।
जी
और अब की युवा पीढ़ी को चाहिए कि इन सभी मूल्यों को साथ लेकर के आगे बढ़े।
जी
जी
जी, आपने बहुत ही विस्तार से इस बात को एक्सप्लेन किया। एक बात और जो शायद आंचल और जानना चाहती थी कि अगर पिछले कुछ वर्षों में 8, 10, 12 वर्षों की तुलना में अब में क्या परिवर्तन आया है, सामाजिक सरोकारों की वो बात कर रही थी और इस जो परेड में आपने देखा भिन्नता आई है, आधुनिकता का समावेश हुआ है, और किस तरह से इसमें आप एक नए भारत की झलक देखती हैं पिछले अगर कुछ वर्षों से आज की तुलना करें तो?
देखिए, पिछले 9 सालों में हमने तेजी से अपने राष्ट्र को बदलते देखा है। वैश्विक राजनीति में पढ़ाती हूँ, यदि वैश्विक राजनीति के पटल पर देखूं तो विश्व गुरु की छवि के रूप में भारत ने अपनी शक्ति का लोहा जो है वो मनवाया है। लेकिन हम एक ऐसे राष्ट्र के रूप में आगे बढ़ रहे हैं जो किसी के साथ किसी प्रकार की स्पर्धा नहीं करता, न किसी के ऊपर आक्रमण करता है। और इसी का उदाहरण जो फ्रेंच राष्ट्रपति आज हमारे इस समारोह का हिस्सा बने, जिस प्रकार से भारत और फ्रांस ने पिछले साल अपने मैत्रीपूर्ण स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के 25 वर्ष पूरे किए और आगे इसका एक नया अध्याय खोला है, तो इसमें हम निहित देख सकते हैं।
जी
और आज का जो भारत है वो सबको साथ में लेकर के, चाहे ग्लोबल नॉर्थ के देश हों, चाहे ग्लोबल साउथ के देश हों, चाहे पश्चिम के देश हों, चाहे पूर्व के देश हों, सभी के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों को आगे ले जाता हुआ ये देश दिखाई पड़ता है।
जी। हम्म हम्म
और इसके लिए बहुत आवश्यक था कि अपने देश के अंदर परिवर्तन हो। तो देश में आप यदि देखें तो न सिर्फ लोकतांत्रिक मूल्यों को, समरसता के मूल्यों को, समानता के मूल्यों को आगे बढ़ाते हुए इसका
हम्म।
जी
पूरा श्रेय मैं अपने माननीय प्रधानमंत्री के सफल नेतृत्व को देना चाहूंगी, जो हर बार एक नई परिकल्पना के साथ हमारे सामने आते हैं और हम सभी को उस परिकल्पना से जोड़कर हम सभी से ये आश्वस्त करते हैं कि हम अपना कुछ न कुछ योगदान
जी
जी
इस लक्ष्य को, नई परिकल्पना को दें और इसी के माध्यम से अपने देश को आगे बढ़ता हुआ हम देख पाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो सुदृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति के प्रतिस्वरूप के रूप में जिस तरह से सरकार कार्य करती है उसकी प्रतिबद्धता हम सब ने देखी है।
जी जी जी
हमारे साथ विकास सिंह मौजूद हैं। विकास, जब हम उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, जिसे अब अगर उत्तम प्रदेश कहा जाए तो अतिशयोक्ति ना होगी, और ऐसे में कैसे जिस राम राज्य की स्थापना की लगातार बात की जा रही है, जब वो झांकी हमने देखी वो कहीं ना कहीं इस बात की तस्दीक करती है कि अगर बात ram mandir की है तो बात वहां मेट्रो की भी है, बात अगर हम करते हैं अध्यात्म की तो बात सर्वांगीण विकास से भी जुड़ी है।
जी बिल्कुल, हम अपनी विरासत को बिना समझे जो है भविष्य की इबारत नहीं लिख सकते हैं, ये तो तय ही है। हमारी कला, हमारी संस्कृति, हमारा आध्यात्म, इसको हमें समझना होगा और उसको समझने के बाद हम आगे जो है कह रहे हैं तेज गति से बढ़ सकते हैं। वैसा ही उत्तर प्रदेश में हो रहा है। हमने देखा कि डबल इंजन की सरकार बनने के बाद उत्तर प्रदेश में तमाम सारे बड़े कदम उठाए गए।
ayodhya धाम पर आधारित है। देशवासियों, हाल ही में श्री राम जन्मभूमि ayodhya में संपन्न हुए श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को झांकी के अग्रभाग में दिखाया गया है।
2017 की ही बात से हम देखते हैं तो उत्तर प्रदेश इस समय वर्तमान स्थिति में तमाम सारी केंद्र की योजनाएं हैं जिनमें उत्तर प्रदेश नंबर 1 हो, चाहे पीएम आवास समेत तमाम सारी योजनाएं हो। इससे पहले यहाँ होता ये था आंचल कि तमाम सारे केंद्र के द्वारा पैसा देने की बात कही जाती थी, लेकिन पैसा वो लोगों तक पहुंच नहीं पाता था, ना उनके लिए जो जन कल्याणकारी योजना थी उन लोगों तक वो चीजें पहुंच पा रही थी। इसके साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में जो सबसे बड़ी बात थी उसकी पहचान को लेकर, उसको क्रियान्वयन को लेकर, कानून व्यवस्था को लेकर उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था में एक बड़ा सुधार हुआ है। संगठित अपराध के खिलाफ कठोर कार्रवाई की गई है यहाँ पर। उसके बाद से यहाँ पर पूरी तरीके से कानून का राज जो कहा जाता था कायम करने की बात है। लॉ एंड ऑर्डर काफी ज्यादा मेंटेन हुआ है। उसी के कारण हमने देखा कि ग्लोबल इन्वेस्टर समिट हुई उत्तर प्रदेश में, जिसका आयोजन हुआ, तो उसमें 35 लाख करोड़ से ज्यादा निवेश प्रस्ताव यहां पर आए हैं, जिसका जल्द ही जो है कह रहे हैं ये दर्शा रहा है कि उत्तर प्रदेश में जो भी निवेशक हैं, जो भी उद्योग जगत से लोग हैं, अब वो उत्तर प्रदेश में आकर रोज अपना उद्योग स्थापित करना चाह रहे हैं।
और ये है उत्तर भारत समृद्ध विरासत को दर्शाती उत्तर प्रदेश की मनोरम झांकी जो श्री ayodhya देशवासियों, हाल ही में श्री राम जन्मभूमि ayodhya में संपन्न हुए श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को झांकी के अग्रभाग में दिखाया गया है।
इसके साथ ही एक्सप्रेस वे उत्तर प्रदेश को कहना चाहेंगे कि एक्सप्रेस वे प्रदेश, तो इसमें भी जो बिल्कुल ये बात चरित्रार्थ होती है जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में काम हुआ है रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर, एक्सप्रेस वे को लेकर, लगातार एक्सप्रेस लिंक वे पे काम हो रहा है, एक्सप्रेस वे लगातार बन रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट उत्तर प्रदेश में एयरपोर्ट की बात कहें, उत्तर प्रदेश में सभी डिस्ट्रिक्टों में मेडिकल कॉलेज की स्थापना पे काम हो रहा है। लगभग 67 मेडिकल कॉलेज क्रियान्वयन हो चुके हैं। तमाम सारी जो स्वास्थ्य की जरूरतें हो, शिक्षा की जरूरतें हो और जन कल्याण की जरूरतें हो, उन सभी पे तेज दिशा में काम किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में। और सबसे बड़ी बात है कि हम अपनी संस्कृति विरासत को नहीं भूल रहे हैं। ayodhya में 500 शताब्दियों के इंतजार, 500 वर्षों के इंतजार के बाद जब भव्य ram mandir बनता है तो हम देखते हैं किस तरीके से पूरा देश वहां पे उमड़ रहा है। हम अपनी संस्कृति, अपने आध्यात्म को पहचान रहे हैं और वही जो हमारे संस्कृति में था कि सबसे बड़ी बात थी मानवता, एक आम व्यक्ति, एक अंत्योदय गरीब व्यक्ति के लिए भी काम करना, वो हम सीख सकते हैं। राम राज की कल्पना जो होती है उसमें सभी पूरे समाज के हर वर्ग के लिए काम करना होता है, हर वर्ग के विकास के लिए काम करना होता है और वही हम देख रहे हैं डबल इंजन की सरकार में जिस तरीके से काम हो रहा है। हम इस बात को भी नहीं भूल सकते हैं, हमने देखा जिस तरीके से महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए काम किया गया, यहाँ पे मिशन शक्ति चलाया गया और महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए तमाम सारे बड़े कदम उठाए गए हैं। लखनऊ जैसे राजधानी में अगर किसी महिला को रात को अगर किसी भी कारणवश कोई संकोच होता है घर पहुंचने में तो वो 112 पे फोन करती है और वहां पे महिला की टिकट पहुंचती है, उसको घर तक पहुंचाती है।
जी
एक यही बड़ी बात है कि महिला रात को 2 बजे अगर ऑफिस से या कहीं निकलना चाहे तो वो बेधड़क निकल सके, ये सब चीज होती है।
जी विकास। बिल्कुल जी,
यही रामराज की संकल्पना है, उसी पे काम किया जा रहा है।
बिल्कुल रामराज की संकल्पना है दैहिक दैविक भौतिक तापा।
रामराज को हुक्म न व्यापा, और इसी की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश की जा रही है। आपने कहा कि कानून व्यवस्था से लेकर तमाम विकास की जो परियोजनाएं हैं वो सर चढ़कर बोल रही हैं उत्तर प्रदेश में। आगे भी इस चर्चा को जारी रखेंगे, फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा, जल्द हाजिर होंगे।
यारो, शादी तो मैं प्रीति से ही करूंगा। कॉलेज टॉप करके अच्छी सी नौकरी लूंगा, झट से प्रीति को प्रपोज कर दूंगा और फैमिली हॉलिडे स्पेन में।
वाह यार, मैं तेरी प्लानिंग का बड़ा फैन हूं। तू आज ही SBI में अपना सेविंग्स अकाउंट ओपन कर ले और अपने स्पेन हॉलिडे की सेविंग शुरू कर दे। SBI savings account के साथ पाइए सेफ, सिक्योर, कन्वीनियंट बैंकिंग और ग्रेट कस्टमर सर्विस। SBI, देश का फैन।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और बात करेंगे कि किस तरह से देश में ही नहीं आंचल दुनिया भर में भारतीय गणतंत्र मनाया गया है।
बिल्कुल बिल्कुल, और बात करते हैं, अब बताते हैं निखिल।
बिल्कुल, भारतीय गणतंत्र की बात जब दुनिया भर में करते हैं, सऊदी अरब से खबर है। सऊदी अरब के जद्दा में भारत के महावाणिज्य दूतावास में गणतंत्र दिवस समारोह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर भारत के महावाणिज्य दूत मोहम्मद शाहिद आलम ने तिरंगा फहराया और भारत के राष्ट्रपति के राष्ट्र के नाम संबोधन के अंश पढ़े।
मालदीव्स में भी 75वें गणतंत्र दिवस के अवसर पर माले स्थित भारतीय दूतावास में गणतंत्र दिवस मनाया गया। मालदीव में भारत के राजदूत अम्ब मुनु महावर ने तिरंगा फहराया। इस मौके पर उन्होंने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के भाषण के अंशों को भी पढ़ा। साथ ही माले स्थित इंडियन कल्चरल सेंटर के छात्रों द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रम की प्रस्तुति भी दी गई।
और जापान में भारतीय दूतावास ने 75वें गणतंत्र दिवस समारोह की झलकियां साझा की हैं। राजदूत सीबी जॉर्ज ने भारतीय दूतावास में तिरंगा फहराया और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का राष्ट्र के नाम संबोधन पढ़ा।
तो भारत का 75वां गणतंत्र दिवस न्यूजीलैंड के वेलिंगटन स्थित उच्चायोग में भी बड़े उत्साह और देशभक्ति के साथ मनाया गया। न्यूजीलैंड में भारत की उच्चायुक्त नीता भूषण ने तिरंगा फहराया। भारतीय समुदाय और न्यूजीलैंड के लोगों ने बड़ी संख्या में भाग लिया। इस मौके पर बच्चों ने अपने सांस्कृतिक प्रस्तुतियों से दर्शकों का मन मोह लिया।
और अगर इसराइल की बात करें तो जैसे आज 75वां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है, Bharat में मौजूद इजरायली दूतावास ने एक्स के
Ginje kurie masubine nal valtuka.
Apna Sardana Prajasatto.
माध्यम से Bharat को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी हैं।
Ginetxa Hardik Shubhechcha.
एक संदेश के माध्यम से ये वीडियो साझा किया।
সকলকে প্রজাতন্ত্র দিবস এর শুভেচ্ছা।
মই আপোনালোক সকলোকে গণৰাজ্য দিৱস শুভকামনা জনাইছো।
आप सबु लोगों ते गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई छे।
प्रजासत्ताक दिवसनी शुभेच्छा।
गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
This is your dress for today and you'll hold this.
I'll just be a modern Rajasthani businessman.
Kamagani. आप सगलाना गणतंत्र दिवस री हिया तानी शुभकामना।
और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीजी ने 75वें गणतंत्र दिवस के अवसर पर भारत को दी बधाई। ऑस्ट्रेलियाई पीएम ने इस अवसर पर एक बधाई संदेश जारी किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि दोनों देश एक ही दिन राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं। ये हमारी गहरी दोस्ती का जश्न मनाने का मौका है। ऑस्ट्रेलिया और भारत कभी भी इतने करीब नहीं रहे।
और अमेरिकी दूतावास ने गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी हैं। अमेरिकी दूतावास ने एक वीडियो जारी कर कहा कि अमेरिकी दूतावास और वाणिज्य दूतावासों में वयस्क और बच्चे काफी उत्साह से भरे हुए हैं।
और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने भारत की तारीफ की है। व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि भारतीय संस्कृति महान है, ये बहुत रोचक, विविधतापूर्ण और रंगीन है। रूस संभवतः दुनिया के उन कुछ देशों में से है जहां भारतीय फिल्मों का प्रसारण राष्ट्रीय टेलीविज़न पर नियमित रूप से होता है। भारत के साथ बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें जोड़ती हैं। पुतिन ने भारत पर बाहर से दबाव बनाने की कोशिशों के बारे में कहा कि ऐसे में गेम भारत के साथ नहीं चलते, क्योंकि भारत में सख्त राष्ट्र उन्मुख नेतृत्व है और ये सभी मोर्चों पर तेजी से विकास कर रहा है।
तो गणतंत्र दिवस से जुड़ी खबरें अभी बाकी हैं, लेकिन आप कहीं मत जाइएगा, चर्चा भी बाकी है। हम रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।
यारो, शादी तो मैं प्रीति से ही करूंगा। कॉलेज टॉप करके अच्छी सी नौकरी लूंगा, झट से प्रीति को प्रपोज कर दूंगा और फैमिली हॉलिडे स्पेन में।
वाह यार, मैं तेरी प्लानिंग का बड़ा फैन हूं। तू आज ही SBI में अपना सेविंग्स अकाउंट ओपन कर ले और अपने स्पेन हॉलिडे की सेविंग शुरू कर दे। SBI savings account के साथ पाइए सेफ, सिक्योर, कन्वीनियंट बैंकिंग और ग्रेट कस्टमर सर्विस। SBI, देश का fan।
The New India Assurance Company Limited, Bharat की प्रमुख बहुराष्ट्रीय जनरल इंश्योरेंस कंपनी की ओर से आप सभी को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं। अब घर बैठे पाए the new India assurance की comprehensive range of products and services का लाभ। व्हाट्सएप नंबर 9833319191 पर। Assurance of the leader.
Goldy chole मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
जहां जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
ये नया भारत है, कभी हंसता कभी हंसाता है, हिसाब का पक्का है।
जियो पे पर प्राप्त हुए।
इस भारत की अलग ही पहचान है। जुड़े नए भारत से, जियो भारत से।
क्या लड्डू, हम यहाँ बैठे बैठे पैसे बना सकते हैं।
गाइस, मैं तुम्हारे बिजनेस आइडिया का बड़ा फैन हूं। अब बिजनेस चाहे जो भी हो, SBI का करंट अकाउंट तो चाहिए ना। SBI current account से सिंप्लीफाइड बिजनेस ट्रांजैक्शंस और ग्रेट कस्टमर सर्विस। SBI, देश का फैन।
ब्रेक के बाद सभी का स्वागत है हमारी खास पेशकश 75वां गणतंत्र दिवस, जिसकी खुशियां हर भारतवासी आज मना रहा है। और हमारे साथ विशेष मेहमान डॉक्टर अंशु जोशी जुड़ी हुई हैं, साथ ही साथ सोमेश हमारे साथ लगातार बने हुए हैं रायपुर से। सोमेश, आपके पास आना चाहेंगे, जिस तरह से जब हम इस बार के गणतंत्र दिवस की बात करते हैं जिसमें किस तरह से विकसित भारत के साथ साथ लोकतांत्रिक शक्ति को बहुत अहम बताते हुए इस थीम के साथ इसका आगाज़ किया गया, और लोकतंत्र की शक्ति छत्तीसगढ़ से बेहतर क्या जानेंगे हम कि जहां पर निष्पक्ष तौर से चुनाव कराए गए और ख़ास तौर पर उन संवेदनशील इलाकों में जहां पर चुनाव कराना बेहद मुश्किल होता था, और इसीलिए अब विकास की एक नई गाथा लिखता हुआ नजर आता है छत्तीसगढ़। सोमेश।
जी जरूर आपको बताना चाहूंगा, जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री ने कहा है विकसित भारत, माने 2047 तक विकसित भारत करना है। जिस तरह से मोदी की गारंटी का रथ देश के अलग अलग हिस्सों में पहुंच रहा है, एक अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। केंद्र की योजनाओं को लोगों तक पहुंचाने के लिए, चाहे मैं जनधन योजना की बात करूं, पीएम आवास की बात करूं, महिला सशक्तिकरण की बात करूं, तमाम ऐसे योजना है। जैसे उज्ज्वला योजना की बात करता हूं, जो बस्तर का क्षेत्र है, बस्तर के क्षेत्र में उज्ज्वला योजना का लाभ जो वहां की स्थानीय महिला है उनको लाभ नहीं मिल पा रहा था, लेकिन विकसित संकल्प यात्रा का रथ के माध्यम से, केंद्र की योजनाओं के माध्यम से उनको उज्ज्वला योजना का लाभ मिल रहा है। पहले उनको चूल्हे में खाना बनाना पड़ता था, आज लेकिन उज्ज्वला योजना का लाभ मिलने से आज उनकी सारी परेशानियां दूर हो गई हैं। मैं बस्तर का जिक्र करता हूं। बस्तर शुरू से ही घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र इलाका रहा है। बीजापुर, दंतेवाड़ा, कांकेर, ताड़ मेटला, मैं इन इलाकों का जिक्र इसलिए कर रहा हूं क्योंकि चुनाव के समय भी इन इलाकों में मतदान कराना अपने आप में एक सबसे बड़ी चुनौती होती है। जिस तरह से मैं अभी विधानसभा हुआ, विधानसभा में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को परिणाम एक निष्पक्ष चुनाव हुआ उस क्षेत्र में, तो ये तमाम केंद्र की योजनाओं को लेकर जिस तरह से विकसित संकल्प यात्रा की मैं बात करूं, केंद्र की योजनाओं को लेकर तमाम योजना केंद्र की पहुंच रही है अंदरूनी इलाकों तक, नक्सल प्रभावित क्षेत्र तक। जिस तरह से अंतिम व्यक्ति को प्रधानमंत्री ने जिस बात का जिक्र किया है कि केंद्र अंतिम व्यक्ति तक केंद्र की योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए, उसी तरह से छत्तीसगढ़ के अलग अलग हिस्सों में केंद्र की योजनाओं का लाभ स्थानीय लोगों को मिल रहा है।
जी
जी जी जी, निश्चित तौर पर केंद्र की योजनाओं का लाभ स्थानीय लोगों को मिल रहा है।
जी।
हमारे साथ डॉक्टर अंशु जोशी बनी हुई है। डॉक्टर अंशु, जिस तरह से ये भारतीय गणतंत्र का उत्सव मनाया जा रहा है, भारतीय सफलताओं का भी उत्सव अगर इसको कहा जाए तो गलत नहीं होगा, लेकिन जब हम बात करते हैं कि 2047 तक विकसित भारत बनाएंगे और अमृत काल का ये दौर है, ऐसे में बहुत सारे संकल्प भी ऐसे हैं जिनकी सिद्धि करनी है। किस तरह से इस विशेष अवसर को देखती हैं कि ये भी एक चुनौतियों को अपनाने का, उनसे पार पाने का, उनको जिसको कहते हैं ना कि उनको गले लगाने का भी अवसर है।
आपने बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण अवसर पर पूछा है और इसके कुछ महत्वपूर्ण आयाम, कुछ बिंदु हैं जो आप सभी के साथ मैं साझा करना चाहती हूँ।
जी जी
निश्चित तौर पर आज के भारत में रह रहा हर भारतवासी और विदेश के प्रत्येक कोने में रह रहा हर भारतवंशी अपने भारतीय होने पर गर्व करता है।
जी।
और आज जिस भारत में हम रह रहे हैं, हम वैश्विक स्तर पर, हम राष्ट्रीय स्तर पर, हम स्थानीय स्तर पर लोगों को जागृत करने का, सशक्त करने का काम कर रहे हैं और ये सब हमारे माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में हो रहा है। वे बधाई के पात्र हैं। तो जब हम भारत की सफलताओं की ओर देखते हैं तो नित नई ऊंचाइयों को, नित नई सफलताओं को प्राप्त कर रहा है। G20 का हमने विगत वर्ष सफल आयोजन अपने यहाँ किया। हमने अफ्रीकन यूनियन को इसका परमानेंट मेंबर बनाकर एक नया आगाज किया कि इस प्रकार के जो शक्तिशाली मंच हैं उससे ग्लोबल साउथ भी जुड़े, ग्लोबल साउथ को उसमें नेतृत्व की भूमिका मिले और इस प्रकार के मंचों का लोकतंत्रीकरण करे तो हम एक वैश्विक राजनीति का स्वभाव ही बदल पाने में कामयाब हो पा रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी सिद्धि है। तो संकल्प से सिद्धि की ओर हम बढ़ रहे हैं। जैसा मैंने कहा, हमारे माननीय प्रधानमंत्री एक नए संकल्प के साथ हमारे सामने आते हैं और तमाम देशवासी और विदेश से भी लोग उनसे जुड़ते हैं और इसमें अपना योगदान देते हैं। अब इसके तीन आयाम हैं। वैश्विक स्तर पर कई चुनौतियां हमारे सामने हैं। हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से रशिया और यूक्रेन का युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा। हम देख रहे हैं कोविड-19 से उपजी गंभीर समस्याएं और चुनौतियां हैं जो हमारे सामने हैं, जिनका हल हमें ढूंढना है। इसके साथ हम देख रहे हैं कि इजराइल और हमास के बीच जो युद्ध शुरू हुआ है उसके भी घातक परिणाम पूरे विश्व आज देख रहा है।
जी
इसके अलावा आतंकवाद जैसी, क्लाइमेट चेंज जैसी समस्याएं भी हमारे सामने हैं।
जी
एनर्जी सिक्योरिटी भी एक बड़ा लक्ष्य है या इससे जुड़ी हुई चुनौतियां हैं। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए हमारे माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में हमने इन्हें अपने राष्ट्रीय स्तर पर अपनी योजनाओं में कहीं ना कहीं उतार दिया है। तो हम जब एक उज्ज्वला योजना की बात करते हैं तो इससे न सिर्फ एक स्त्री शक्ति को कहीं ना कहीं फायदा होता है, हम देखें ये एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट की और भी एक हम पग आगे बढ़ाते हैं और इसी के साथ विकसित भारत की और भी हम एक पग आगे बढ़ाते हैं।
जी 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 जी
तो जब हम स्वच्छ भारत अभियान की बात करते हैं, जब हम अपने देश में शौचालयों के निर्माण की बात करते हैं, जब हम उज्ज्वला योजना की बात करते हैं, जब हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे अभियानों की बात करते हैं, तो ये सीधे-सीधे वैश्विक लक्ष्यों से जुड़ी हुई हमारी योजनाएं हैं और इसका जो फायदा है वो हमारे भारत के छोटे-छोटे गांव में बैठी हुई जो बहनें हैं या जो लोग हैं उन तक पहुंच रहा है।
जी जी हम्म हम्म
तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण हमारा न सिर्फ कहीं ना कहीं हमारी सिद्धि है, हम इसमें सबका साथ, सबका विकास, सबके प्रयास की बात कर रहे हैं और वैश्विक स्तर पर इसका संदेश हम बाकी के विश्व को दे रहे हैं।
जी हम्म
इससे विश्व सीख रहा है। हम अब पश्चिम की ओर नहीं देख रहे हैं।
जी।
देखिए, सबसे बड़ी हमारी उपलब्धि ये है, आज की तारीख में पश्चिम हमारी ओर देख रहा है और हमसे मूल्यों को लेकर के अपने यहाँ अपना रहा है।
जी जी, निश्चित तौर पर
बिल्कुल, क्योंकि भारत एक फैसिलिटेटर और सॉल्यूशन प्रोवाइडर के तौर पर तमाम अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर अपनी मौजूदगी दर्ज करा रहा है और जैसे प्रधानमंत्री कहते हैं, यही समय है, सही समय है।
सही समय, बिल्कुल।
इस पर और करेंगे आगे चर्चा, लेकिन फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।
क्या लड्डू, हम यहाँ बैठे बैठे पैसे बना सकते हैं।
गाइस, मैं तुम्हारे बिजनेस आइडिया का बड़ा फैन। अब बिजनेस चाहे जो भी, SBI का करंट अकाउंट तो चाहिए ना। SBI current account से सिंप्लीफाइड बिजनेस ट्रांजैक्शंस और ग्रेट कस्टमर सर्विस। SBI, देश का फैन।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद।
बिल्कुल, हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं, डॉक्टर अंशु हैं हमारे साथ, सोमेश जुड़े हुए हैं रायपुर से। डॉक्टर अंशु, एक बात जो सुबह से मेरे मन में आ रही थी, मैं चाहती हूँ मैं आपसे साझा करूँ। बात करते हैं भारत की बेटी को लेकर। मेरी स्मृतियाँ शेष मुझे ये बताती हैं कि सुबह सवेरे, अगर बहुत साल पहले की बात की जाए तो पिताजी की आदत थी कि सुबह परेड देखना एक बहुत इम्पॉर्टेंट रिचुअल माना जाता था हर भारतीय परिवार में। लेकिन उस समय जब हम परेड ग्राउंड पर जिन तस्वीरों को देखते थे, इक्का दुक्का महिलाएं उसमें नजर आती थीं। आज जिस सशक्त तस्वीर को हमने देखा है, किस तरह का संदेश ये उन बेटियों के लिए है जो एक कदम अगर पीछे करती हैं, लेकिन इस पूरे परेड में महिलाओं की जो भागीदारी है उसे देखकर उनके मन में भी वो ऊर्जा, वो जुझारूपन जो है वो एक नया आयाम लेता हुआ नजर आएगा।
निश्चित तौर पर जिस नए भारत में हम रह रहे हैं, जिस भारत को हम विश्व गुरु के रूप में जान रहे हैं, विश्व मित्र का दर्जा जिसे पूरा विश्व दे रहा है, उसकी शक्ति हमारी नारी शक्ति पर टिकी हुई है। आपने बिल्कुल सही बात कही। बचपन में जब हम इस उत्सव को देखते थे, परेड को देखते थे, तो इक्का दुक्का स्त्रियां हमें वहां लीडरशिप के रोल में दिखाई पड़ती थी। आज हम देख रहे हैं कि हमारी माननीय राष्ट्रपति के रूप में भारत की एक सशक्त बेटी खड़ी होकर के तमाम जो ये टुकड़ियां परेड कर रही थी उनकी सलामी लेते हुए हमें भारत की बेटी दिखी। और ये सबसे बड़े बदलाव का द्योतक है। जिस समरस समाज की, जिस समान समाज की बात हम अपने संविधान में करते हैं, उसे हम आज साक्षात अपने सामने देख रहे हैं। क्योंकि एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है जिसे हमें समझने की जरूरत है, ये संवेदनशील बिंदु है। वैश्विक स्तर पर हमने देखा कि महिलाओं को अपने राजनीतिक और सामाजिक अधिकारों के लिए बहुत आंदोलन करने पड़े और वहां महिलाओं की एक बहुत सीमित भूमिका उनके समाज में रही। भारत में यदि हम अपने प्राचीन समाज की ओर चले तो महिलाओं की हमेशा से नेतृत्व की भूमिका रही है और उस नेतृत्व की भूमिका को फिर अपने माननीय प्रधानमंत्री को श्रेय दूंगी, उनकी एबल लीडरशिप में हम देख पा रहे हैं।
जी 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 जी, इस उत्तर को आपसे जरूर जारी रखेंगे डॉक्टर अंशु। डॉक्टर अंशु इस उत्तर को जारी रखेंगे आप सभी के साथ में, लेकिन यहाँ से आपको लिए चलेंगे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यानी विदेश मंत्रालय की प्रेस कॉन्फ्रेंस।